हेलो श्रेंट्स हम चार्ज डिकन्स को स्टेडी कर रहे हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जो चार्ज डिकन्स के वर्क्स की खासियत हैं और इसके अलावा जो दूसरे लोगों ने राइटर्स ने चार्ज डिकन्स के बारे में काये इसके अगले वीडियो में हम चार्ज ड पढ़ा है और मैं कुछ करेक्टर्स के नाम लूँ तो आप पहचान जाओगे 10-20 करें राइटर्स हैं तो उनके बीच में से आप पहचान जाओगे कि यह जो करेक्टर्स है चार्ज जिकिन्स के हैं तो शेक्ष्पियर के बाद में विक्टोरियन एस तक कोई ऐसा राइटर्स जिसके करेक्टर्स के द्वारा हम उसे पहचान सकते हैं जिसके करेक्टर्स इतने प्रभावशाली थे शेक्ष्पियर के बाद में तो वो चार्ज जिकिन्स थे चार्ज जिकिन्स के बायोग्रफिर थे किलैड टॉमलिन उन्होंने कहा था चार्ज जिकिन्स के लिए रिगा आप में unique थे, उनके नाम से हम उनने पहचान सकते हैं, उनके बारे में जो description था, उनसे हम पहचान सकते हैं, और आज भी उन characters का use होता है कई बार, मैं आपको detail मताऊंगा, एक 20 century के writer थे, बहुत महान writer है, Virginia Woolf, उन्होंने जो Charles Dickens के बारे में कहा, ये भी आपको ध्यान लखना ह एक word ही है, psychological geography, जो paper आता है, उसमें आपको quotation दिया हुआ है, और अगर आपको कोई word भी पता है, आप समझ जाओगा कि किसके बारे में बात हो रही है, तो psychological geography, ये किसके बारे में बात हो रही है, ये बात हो रही है, Charles Dickens के बारे में, और कौन कर रहा है है, वर्जीनिया वूल वो क्या कहती है, वर्जीनिया वूल्फ क्या कहती है, कि जो Charles Dickens के work है, वो हमारी जो मानसिक भूल है, psychological geography है, इसे दुबारा से एक तरह से नया रूप देते है, रिमोडल करता है, दुबारा से रिमोडल करता है, क्योंकि जो इनके characters होते हैं, वो जरूर नहीं डिटेल में य अब इसे चाहे, एक बार, नेक्स लेखते है, Charles Marx, भाई, Marx का नाम तो सुना होगा, Marxist theory होती है, जो workers के rights की बात करते हम, दुनिया भर में जो workers के rights हैं, आज भी हम जो study करते हैं, जो communist party हैं दुनिया भर की, चाहें इंडिया की हो, चाहें वो चाइना की हो, चाहें दशिया की वो सभी काल माक्स की theories पर कहीं ना कहीं work करती हैं, उसे प्रहावित है, काल माक्स जो इतने बड़े जो है, एक तरह से का revolutionary थे, उन्हों ने Charles Dickens के बारे में क्या कहा, काल माक्स कहते हैं, Dickens के बारे में, issue to the world, more political and social truth, Charles Dickens ने दुनिया को जादा राजनीतिक और सामाजिक सत्त से दिये हैं, जो दूसरे राजनीतिक politicians, राजनीतिक लोग, publicist या नैतिक वादी लोग हैं, उन्हों ने जितने मिला कर दिये हैं, सामाजिक सत्ते, उससे कहीं ज्यादा Charles Dickens ने दिये हैं, तो आप इसको पहचान सकते हो, more political and social truth, ये phrase को ध्यान रखो, ये कही गई है, Charles Dickens के के लिए और कही किसने है, Karl Marx ने, ध्यान रखिएगा, हिंदी में लिखा हुआ है इसे, आप एक और पढ़ लो इसे, नेक्स एकते हैं, जॉर्ज बर्नाट शॉर्व, 20 सेंची के बहुत बड़े डामाटिस्ट है, जॉर्ज बर्नाट शॉर्व ने, अगर हम बात करें, चार्ज बर्नाट शॉर्व ने कहा है, इसके अलावा ये एक रीडर, रीडिंग भी बहुत अच्छी करा करते थे, मैंने पिछले वीडियों बतलाया भी था, कि चार्ज बर्ना चाहते थे, मिमिकरी बहुत अच्छी करते थे, अक्टर तो नहीं बन पाए, लेकिन जो इनकी काबलियत थी, ये काबलियत जब बाद में काम में आई, जब ये अपने वर्फ्स को लोगों के सामने पढ़ते थे, तो लोगों हजारों की भी रिखटा होती थी, इनने सुनने और देखने के लिए, और उस जमाने तक हम कह सकते हैं, कि जो पहले, जो सेलिबरेटी थे, वो चार्ज जिखिंस थे, जैसे हम कहते हैं, बॉलिवोड का पहला जो है, वो सूपरिस्टार कौन था, हम कहते हैं, राजेश खना, उसी तरीके से लिट्रेचर क जो पहला सेलिबरेटी माने जाते हैं, तो वो चार्ज जिखिंस थे, क्योंकि लोग इनको देखना चाहते थे, चार्ज जिखिंस के बारे में, जो उनके बायोग्रफर थे, एक दूसरे, एडगर जॉंसन, उन्होंने क्या का, इट वाज मोर देन रीडिंग, ये रीडिंग जो जकर लेती थी, जो देखने वाले होते थे, उन पर एक तरीके से अपने प्रभाव डालती थी, इससे जो है, एक और आप हिंदी में लिखा हुआ है, रीड कर लो, नेक्स लिखते हैं, जो डिकेंस के वर्क की खास यते हैं, उनको श्टडी करेंगे, घिकेंस जो हैं, उनके नाम से बनाओ है, डिकेंस सीन, अगर हम डिकेंस सीन लिखा ficou याता है, तो इसका मतलब है कि ऐसा वर्क जिसमें सामाजिक और वर्किंग कंडिशन की बात हो, जो गरीब तपका है, मजदूर है, उसकी बात हो, इसका मतलब हम बात करें, डिकन्सियन, तो ये तरीके का जो है, नाउन, या कहें, एडजेक्टिव बन गया है, कि ऐसा वर्क, जो गरीब लोगों के दबले जो परिशान लोग हैं, उनकी बात करी जाए, उनकी वर्किंग कंडिशन की बात करा है, तो डिकन्सियन मतलब होता है, चाल डिकन्सियन ने जो लेंग्विज अपने वर्क में यूज करी, कहीं-कहीं, हमेशा नहीं, वो कॉकनी इंग्लिश यूज करी, कॉकनी इंग्लिश क लग है उनके बोलने का तरीका थोड़ा अलग है चाहिए वो बनावटी है लेकिन वो दिखाया जाता है उसी तरीके से जब एक जोपन पट्टी दिखाई जाती है तो अलग तरीकी भाषा दिखाते हो उनकी बोल चाल रहने का तरीका बोल चाल में क्या दिखा देंगे कहा जा उनकी भाषा को यूज करा था, उस जमाने में इन्होंने क्या करा, जिसे r-naught को ant लिख दिया, अब तो यूज होता है, उस जमाने में इन्होंने यूज करा, hair को air, what को what, और कुछ जो होता, कह सकते हैं, एक तरीके से, जो इंग्लिश में, जो था, abusive words, वो भी इन्होंने उसको उन्होंने दिखाया, छिपाया नहीं, कि खुबसूरती से दिखाया थे, जो पोईट सोते थे, तो उन्होंने जैसे खुबसूरती को उपर दिखाया, ऐसा कुछ नहीं था, इन्होंने जो कड़वी चीज थी, वो भी उन्होंने दिखायी, और दिखायी कहां कि, जो लं उनने बहुत कई गंटे काम करना पड़ता, फैक्तरियों में बुरी कंडिशन में काम करना पड़ता, तो यह सब चीज़े उनने दिखाई, इस्ट्राइक दिखाईए, हर्ताल दिखाई, राइट्स, दंगे रिखाईए उनने, चाइल्ड लेवर के उपर दिखाया, बहुत जादा तब चाइल्ड को जो था, लेवर का तौर पर इस्त्माल कराया आता था, तो ये सब चीजे उन्होंने अपने वर्क्स में दिखाई, तो रियालिज्म जो है, एक तरह से उनके वर्क्स में मिलता है, रियालिस्टिक चाइल्टिकस ने कोशिष करी लोगों का साइंस, जमीर को जगाने की, अराॉज, जमीर को जगाने की कोशिष करी, अगेंस दा एक्स्ट्लोइटेशन, शोशण के खिलाफ, ऑफ दा अप्रेस्ट, जो दवे कुछले थे, उनके उपर जो सोशण थे, उसके खिलाफ उन्हों बताया था मैंने कि Charles Dickens के जो करेक्टर से वो अपने आप में यूनीक हैं, शेक्ष्पीर के बाद में कह सकते हैं कि उस समय तक सबसे यूनीक जो ते करेक्टर सो इनके थे, इनके नाम जो ते करेक्टर से यह भी बिलकुल अलग थे, जैसे यूनीक नेम्स होते थे, Abner Scrooze, Scrooze, Scrooze होता है, Scrooze, Abner Scrooze हो गया, Tiny Tim, Tiny Tim, अलगी नाम हो रहा है, Tiny Tim, और और Crash It, अलग नाम हो रहा है, यह Christmas Carol, जो एक short story है, important है, 10th किलास में भी थी है, पहले CBAC Board में, तो उसके यह करेक्टर से, Oliver Twist, नाम ही तेखो, Oliver Twist है, उसमें नाम ही अलग रहा है, Twist, इसके अलवा, Artful Dodger, यह Artful लिखा हुआ है, Fagin, Fagin, Bill Sykes, यह Oliver Twist में, Great Expectation में अगर हम बात करें, तो Pip, पिप अलग योगा, Pip, Miss Havisham, Havisham, थोड़ा अलग नाम हो रहा, Abel Magvich, Magvich, Witch, तो यह अलग नाम थे, बिलकुल यह अलग नाम थे, और इन करेक्टर से यह खास्य थी है, कि कोई penser joe क्रेक्टर से, उनका description हो था, कि अया-मऺशन होता था, पत्ला था, टो इनके character के लक्षन होता हुता हुआ, उनसे हम पहचान जाते था कि यह character की बात हो रही है, तो यह भी इनके बारे में यह जूता ह, एक detail में बतला थे थे, इनके nAmm unique होते थे और इनका description भी दे करेक्टर को आप एक साथ रख सकते हो, कि वो एक जैसे होंगे, जैसे मैं कहूं हूँ हमलेट, हमलेट टाइप नहीं है, हमलेट अपने आप में इंडिवीजुल है, हमलेट अगर कहें तो एक ऐसा विक्ति जो बिल्कुल अलग है, सोचने में टाइम ले रहा है, बदला लेना हमलेट जैसा करेक्टर आपको कहीं आसपास नहीं मिलेगा, तो यह इंडिवीजुल करेक्टर है, जो कई करेक्टर एक जैसे हो सकते हैं, उनकी सोच के हिसाब से, कारियर के हिसाब से, नाम अलग हो सकते हैं, लेकिन उनके जो सोच और करने का तरीका वो एक जैसा हो, तो चा other writers के हमें characters types ही मिलते हैं इनके characters जो थे हो अपने आप में नाम के हिसाब से देखें तो unique है और उनकों पहुचान सकते हुं कि detail के हिसाब से और वो अपने आप में types हैं अब बात करते हैं humor and pathos जैसे हम मैंने बताया था Charles Lamb के जो essays नमें humor and pathos जो था mix मिलता था इसी तरीके से Charles Dickens के वर्क्स में भी जो कुछ उन्होंने परिशानियां देखी थी तो उसको उन्होंने पैथोस पूरे मैलंग के लिए दुख के साथ में और हूमर भी जोड़ दिया तो उन्होंने समाज को पर कटाक्ष भी करा पर करा, satire भी करा और satire ऐसे नहीं करा, के बहुल कटाक्ष करा इस तरह से करा कि लोगों के चेहरे पर smile आए और ओर लोगों को कमी पता लगे जो कुछ आसपास चल शाए इनका जो humor है उसमें हमें satire कटाक्ष मिलता है वहनी एक्सपोस जब वह अपने युक की जो कमिया है इविल से उसे वह एक्सपोस करते हैं Dickens Mingles, Dickens मिलाते हैं humor and pathos को, तो इनके work में हमें humor और pathos दोनों मिलेगा हम जब पढ़ते हैं इनके works को, तो हमारे चेरे पर smile भी आती है और हमारी आँखों से आंसू भी गिरते है Dickens Plots, पर चार्ज Dickens का अगर हम work की बात करें, तो इन्होंने जो ज़्यादातर works जो थे, वो इनके newspaper में weekly magazine, weekly publish होते थे, कहानी के तौर पे तो लोग क्या होते थे, कहानी खतम हो जाती थी, तो सोचते थे, अब ही अब आगे क्या होगा, फिर आगे इंजार करते थे, अगले सप्ता publish होती थी, तो इनके ज़्यादा तर जो works है, वो कहानी के रूप में publish होते, short stories के रूप में, short stories, पर जब कई एक सारी short stories को इन्हों मिलते हैं, no organic unity, ख्याम रखिएगा, no organic unity, तो हमें इनमें unity नहीं मिलती है, जो novel है, उसमें हमें एक कहानी नहीं मिलेगी, कई एक सारी short stories होती थी, जिनको एक साथ चलते थे, तो एक ऐसे चल लेगी, कहानी बीच मोगी, एक ऐसे आ गई, पिर एक ऐसे आ गई, एक ऐसे आ difficult होया था, और ऐसे भी देखो, novel जो होता है, वो कई page का होता है, drama छोटे होते हैं, novel बहुत हैवी होते हैं, और जवाने में novel लेके तो वो तो ऐसी बहुत हैवी होते थे, तो एक ही story नहीं चल सकती कभी भी novel में, novel जब आप पढ़ोगे, तो उसमें कई बार एक parallel stories चलने detachable episodes, detachable episodes means, आप उन episodes को हटा सकते हो, जो कहानी उस पर फर्ग नहीं पड़ेगा, आपने मानलो इसको हटा दिया, तो जो कहानी है, main कहानी इस पर फर्ग नहीं पड़ेगा, तो detachable episodes से, organic unity हमें नहीं मिलती है, तो यस तरीके की चीज़ें हमें इनके works में देखने को मिलती है, लेकिन इसके plots में, तो इसी के साथ में ये खतम होता है वीडियो, उम्मीद करूँगा आपको अच्छे देशन में आया होगा, मिलते अगले वीडियो में, good bye.